सांसद आदर्श ग्राम का बुरा हाल, सांसद आदर्श गांव की नहीं बदली तस्वीर, गोद लिए गांव की सांसद ने नहीं ली सुध। नमस्कार, आप देख रहे हैं C M N news पर खास पेशकश ये कैसा आदर्श गांव। देश में आजादी के इतने लंबे सफर के बाद भी कई गांव आज ऐसे हैं जो मूलभूत सुविधाओं से जूझ रहे हैं। ग्रामीण आज भी उन सुविधाओं से कोसों दूर हैं जो उनको मिलनी चाहिए। चुनाव के समय नेताओं द्वारा बड़े बड़े दावे किए जाते हैं और ग्रामीणों को विकास के कई तरह के सपने दिखाए जाते हैं, लेकिन सत्ता में आने के बाद सरकार के वो सभी दावे हवा बनकर रह जाते हैं और उन दावों के साथ ग्रामीणों को दिखाए गए सपने भी अधूरे रह जाते हैं और फिर ग्रामीण सभी सुविधाओं से वंचित रह जाते हैं। इन आदर्श गांव की हालत को देखकर लगता है कि क्या ये योजना सिर्फ दिखावे के लिए थी या फिर सच में सरकार का लक्ष्य था कि गांव का विकास होगा। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने आदर्श गांव का सपना देखा था। देश तो आजाद हो गया, लेकिन बापू का सपना अधूरा रह गया। बापू के उसी सपने को पूरा करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत की। प्रधानमंत्री की योजना के अनुसार हर सांसद को दो हज़ार उन्नीस तक तीन आदर्श गांव बनाने थे, जिसमें सांसदों की कोशिशों से दो हज़ार सोलह तक उनकी ओर से गोद लिया गया पहला गांव आदर्श बन जाना चाहिए था और उसके बाद दो हज़ार उन्नीस तक दो और गांव को गोद लेकर उन्हें विकसित किया जाना था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कहने पर सभी सांसदों ने अपने संसदीय क्षेत्र के किसी एक गांव को गोद ले लिया, लेकिन क्या प्रधानमंत्री की महत्वाकांक्षी योजना धरातल पर आकार ले सकी? क्या सांसदों के गोद लिए गांव आदर्श बन सके? आज हम इसी की पड़ताल करेंगे। इस पड़ताल में आज हम गाजियाबाद से सांसद जनरल वी के सिंह के गोद लिए गांव चलेंगे और जानेंगे वहां के विकास का सच। ये कैसा आदर्श गांव, सांसद के गोद लिए गांव का सच, गांव में हुआ आधा अधूरा विकास, सांसद आदर्श ग्राम योजना ने किया गांव का हाल बेहाल। भारत गांव का देश है और देश की आत्मा गांव में ही बसती है।
देश आज़ाद होने के बाद से ही सरकारें ग्रामीण विकास के लिए अलग अलग तरीके से प्रयास करती रही हैं, लेकिन बदलते दौर और वक्त के हिसाब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बार पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौदह को आदर्श ग्राम योजना का ऐलान किया था। दरअसल पीएम की इस योजना के पीछे सोच थी कि देश के हर राज्य में से पाँच से दस गांव ऐसे हैं जिनके विषय में हम गर्व कर सकते हैं और अब उसी तरह से बाकी गांवों का भी विकास किया जाएगा। सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत महात्मा गांधी के विजन और विचार को साथ रखकर की गई है। ऐसे में गांव में शहरों जैसी सुविधाएं होंगी तो आधुनिकता के साथ नैतिकता का पाठ भी होगा। लेकिन आइए हम आपको दिखाते हैं कि कैसे आदर्श ग्राम योजना ने गांव का बुरा हाल कर दिया। केंद्र सरकार द्वारा देश को डिजिटल बनाने की बातें की जा रही थी, लेकिन आजादी के इतने सालों बाद भी देश के कई गांव मूलभूत सुविधाओं को तरस रहे हैं। सांसद आदर्श ग्राम योजना, जिसमें सांसदों ने लिया एक गांव को गोद, लक्ष्य था गांव का विकास, प्रस्तुत करनी थी विकास की मिसाल। साल दो हज़ार चौदह में सांसद जनरल वी के सिंह ने लिया गांव मीरापुर हिंदू को गोद। लोगों को जगी आस, विकास के देखे सपने, लेकिन लगभग पांच साल बाद भी सपने रहे सपने। जहां एक तरफ पीएम मोदी ने देश में विकास को पंख लगाने के लिए प्रत्येक सांसद को सांसद ग्राम योजना के तहत हर फेज में एक एक गांव को गोद लेकर उनका विकास करने का निर्देश दिया था। विकास पुरुष के नाम से चर्चित हो चुके पीएम नरेंद्र मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट सांसद आदर्श ग्राम योजना को मीरापुर हिंदू गांव में जबरदस्त झटका लगा है। बीजेपी के फायर ब्रांड लीडर सांसद जनरल वी के सिंह के गोद लिए गांव मीरापुर हिंदू का बुरा हाल है। जो एक दो काम भी हुए वो पूरी तरह से भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ चुके हैं। गांव के लोगों का कहना है कि गोद लेने के बाद अभी तक यहां का विकास नहीं हुआ। सांसद की महत्वपूर्ण योजना में भी भ्रष्टाचार चरम पर है। सांसद जनरल वी के सिंह ने सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत मीरापुर हिंदू गांव को साल दो हज़ार चौदह में गोद लिया था, लेकिन गांव को गोद लिए लगभग पांच साल हो गए, पर गांव के हालात बद से बदतर होते हो गए।
गाजियाबाद के लोनी मीरपुर हिंदू गांव में, और हम यहाँ बात करने आए हैं गांव वासियों से कि क्या कारण है जो गौशाला बनाई गई है और यहाँ का रहन सहन जो गोवंश इन्होंने रखे हुए हैं, चालीस से पैंतालीस गोवंश यहाँ इस समय मौजूद हैं, उनकी क्या हालत है, किस दुर्दशा में वो पल पले हैं बड़े हैं। आइए हमारे साथ कुछ गांववासी मौजूद हैं, बात करते हैं हम। क्या नाम है आपका?
राकेश।
राकेश जी, क्या मामला है? उधर देखिए,
ये मामला ये है कि ये फसल को खाए करे, वीरान करे, कुछ होता नहीं। अगर इन्हें अंदर ना करते, यहाँ हत्ते में नहीं बांटते, मजबूरी ही हमारी। तो वैसा कुछ मिला ही नहीं है इसमें।
गवर्नमेंट के हिसाब से।
इनके इनके पालन पोषण के लिए को क्या प्रधान के द्वारा कोई धनराशि दी गई है या जनरल वी के सिंह द्वारा जो इन्होंने गांव गोद लिया है,
हमें तो मिली नहीं यहाँ की,
तो इनका भरण पोषण कैसे हो रहा है?
तो प्रधान ने गिरवाई ही अभी दो ट्रॉली तो अभी
कितने समय से ये जानवर आपके पास हैं?
ये तो दो ढाई महीने करीब हो, तीन महीने हो गए होंगे।
तीन महीने तीन महीना से।
आइए हम जानना चाहते हैं और भी गांव के निवासियों से, स्थानीय निवासियों से कि क्या मामला है पूरा। क्या नाम आपका?
मंगेराम।
मांगेराम जी, क्या बात है जो ये जानवर हैं, एक गौशाला बनी हुई है, उस गौशाला के बावजूद भी यहाँ आप के इनकी परवरिश कर रहे हैं, क्या है?
क्या गौशाला में जगह ही ना बनवानी पड़ेगी पहले, हम ही बनवा जब कि करें और वहाँ के है।
पानी, क्या इसमें पानी की सुविधा, इनके खाने की सुविधा किस प्रकार से की जाती है?
गांव से बाँस कर रहे हैं और चारा घेर रहे हैं।
तो यहाँ कोई बोरवेल लगाया गया है प्रधान की तरफ से या जनरल वी के सिंह साहब की तरफ से?
ना जी कुछ नहीं है, निजी है, निजी है, बोर वोर कुछ नहीं है।
ये तो अपना निजी किसी का निजी है।
पड़ोसी से पानी ले लें, ठा के ना प्या दें, ड्राम धर रखे उन्हें भरवा दें।
यहाँ जो साफ़ सफाई हमें देखने को मिल रही है, ये क्या है? ये पूरी जो गंदगी है इस तरीके की, इसे कौन साफ़ करता है? कोई सफाई कर्मचारी आता है या सफाई कर्मचारी के बावजूद आप लोग मिलकर करते हैं?
सर ना तो जी कोई कर्मचारी सफाई का आता, यहाँ का के आवे गलियारों का बनाता, वो भी बंद है।
तो इसकी जो सफा साफ़ सफाई है वो किसके हाथों में है?
वो तो भैया आप सरकारी के आदमी को हाथों में वही भेजेंगे या प्रधान भेजेगा, कोई सफाई नहीं।
अब तक इसकी कोई सफाई नहीं की गई है। तो आपने देखा जिस गांव को पाँच साल पहले जनरल वी के सिंह द्वारा गोद लिया गया था, उस गांव की क्या हालात हैं और यहाँ गोवंश की क्या परिस्थितियाँ हैं, किन परिस्थितियों में वो जी रहा है, पल बढ़ रहा है।
सफाई वाले तो सरकार के हैं।
कुछ ऐसे भी हैं जो, जो मर चुके हैं और मर, उनकी मौत के ज़िम्मेदार कौन? कैमरा पर्सन के साथ मैं अकरम सैफी, लोनी।
आपको बता दें कि सांसद वी के सिंह ने गांव में साफ सफाई के लिए मशीन भी भेजी, लेकिन गांव के लोगों को कहना है कि उस मशीन से सिर्फ दो ही दिन गांव की सफाई की गई, क्योंकि सफाई कर्मचारियों की ओर से गांव वालों को बोल दिया गया कि मशीन खराब हो चुकी है। अपने गांव की ऐसी हालत को देखकर लोग बेहद नाराज हैं और गांव में विकास न होने का हवाला बार बार दे रहे हैं। आपको बता दें कि गांव में सड़कें, नालियों की भी हालत दयनीय है। नालियों से पानी ओवरफ्लो हो रहा है और लोग उसी पानी से गुजरने को मजबूर हैं। लोगों को गंभीर बीमारियों का खतरा सता रहा है, लेकिन फिर भी सांसद जी चुप हैं। क्यों?
पर आज सांसद जी के गोद लिए गांव का हाल बेहाल है, जो आप अपनी तस्वीरों में टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। लेकिन अब देखना यह होगा कि सांसद के गोद लिए गांव के हालात आखिर कब बदलते हैं, क्योंकि एक बार फिर देश में लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं और एक बार फिर जनता को लुभाने की कोशिश की जाएगी। ऐसे में देखना ये दिलचस्प होगा कि सांसद जी अपने गोद लिए गांव में आकर जनता से क्या कहेंगे। देखना ये भी दिलचस्प होगा कि जनता अपने प्रिय सांसद से पिछले पांच सालों का हिसाब मांगेगी या फिर नहीं। Akram Saifi, Ghaziabad, C M N news. सांसद वी के सिंह की ओर से गोद लिया गांव विकास की आस में है और सांसद जी दोबारा से जनता से वोट मांगने की उम्मीद में। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि क्या जनता गांव में हुए विकास कार्यों का बदला वोट की चोट से देगी? फिलहाल खास पेशकश में इतना ही, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए C M N news.